प्राइवेट संस्थानों में काम करने वाले कर्मचारियों को इमरजेंसी में उपचार के लिए क्लेम सेटलमेंट के लिए ईएसआई में बाबुओं के चक्कर लगाने पड़ते हैं। इस बारे में जब ईएसआई सीएमओ ज्योत्सना चतुर्वेदी से बातचीत की गई तो उन्होंने कहा कि ज्यादातर मरीज जानकारी के अभाव का शिकार होते हैं, तो कुछ मरीजों की फाइलें अनकम्प्लीट होने के कारण आगे नहीं पहुंच पाती, तो कई बार इमरजेंसी उपचार लेने के दौरान मरीज ईएसआई को निर्धारित 24 घंटे के अंदर सूचित नहीं कर पाते हैं, जिस कारण उन्हें बाबुओं के चक्कर काटने पड़ते हैं।
काफ़ी हद तक जानकारी के अभाव में ही होता है। जिसे जानकारी है वो आ, समय से अपना बिल आ, हमारे ऑफिस में प्रेषित कर देता है तो उसको बट वो बिल प्रॉपर चेक होके वो आगे कानपुर जाता है, रिवॉल्विंग फंड से वहाँ से मनी रिलीज़ होता है और वो डायरेक्टली आईपी के अकाउंट में चला जाता है। इसीलिए हम जिस टाइम वो बिल सबमिट करता है उस टाइम एक खाली चेक की क्रॉस्ड चेक जमा करवाते हैं एंड उसकी इंफॉर्मेशन हमारे पास भी आ जाती है कि जब मनी अकाउंट में चला गया उसकी।
उन्होंने बताया कि क्लेम सेटलमेंट की फाइल जमा करने से पहले मरीज को ईएसआई की गाइडलाइंस के अनुसार नियमावली को पढ़कर बिंदुवार अपने दस्तावेजों को लगाकर खुद फॉर्म को चेक करना चाहिए और कहीं कोई दिक्कत आती है या फिर किसी प्रकार की जानकारी चाहिए होती है तो वो विभाग से संबंधित बाबू और अधिकारी से भी संपर्क कर सकता है। सीएमओ ज्योत्सना चतुर्वेदी ने बताया कि जल्दी के चक्कर में मरीज सही दस्तावेजों के साथ सही फाइल जमा नहीं करा पाते। इस दबाव में बाबू द्वारा फाइल जमा कर ली जाती है तो भी फाइल कानपुर हेड ऑफिस से लौट आती है, जिससे मरीज का समय और पैसा दोनों बर्बाद होता है।
उसको समय से विद इन जो टाइम स्टिपुलेटेड टाइम है उसके अंदर हम इंफॉर्मेशन दे के और बिल को जमा कर दें। साथ में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि हमारे, हम भी एक गाइडलाइंस से बंधे होते हैं, हमें भी गाइडलाइंस फॉलो करनी होती है। बेसिकली जिस डिस्पेंसरी में आईपी अपना क्लेम बिल जमा करता है उस डिस्पेंसरी के इंचार्ज उसको थॉरोली स्क्रूटनाइज करते हैं बिल को, क्योंकि ताकि मेन पर्पज़ ये है कि वो बिल वापस लौट के ना आए, पेशेंट का समय से निस्तारण हो जाए, मनी उसके अकाउंट में चला जाए। और उसमें हमारे जो क्लरिकल स्टाफ है वो भी बहुत ही ज़्यादा इन्वॉल्व रहता है।
साथ ही साथ सीएमओ ज्योत्सना चतुर्वेदी ने बताया कि आगरा शहर के प्राइवेट संस्थानों के एचआर के साथ वे जल्द ही एक मीटिंग करेंगी और उन्हें गवर्नमेंट की पॉलिसी से अवगत कराएंगी, जिससे किसी भी कर्मचारी को भविष्य में कोई दिक्कत का सामना न करना पड़े। सी न्यूज के लिए अनिल कुमार की रिपोर्ट।